Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो crossword puzzle, national science olympiad, NSO है ना, और बाकी एग्जामिनेशन जो इम्पोर्टेंट होते हैं उनके लिए हम ये सीरीज़ चला रहे थे युवराज बैच की। तो एक बार फिर से हम आगे के क्वेश्चंस इसके करते हैं। हमने सुबह जो है सुबह के बैचेस में क्रॉसवर्ड 19 और क्रॉसवर्ड 20 कर लिया था हमने, एंड 21 भी कर लिया था आई थिंक सो। 20 तो ये हो गया था। ओके, लास्ट क्वेश्चन था, following pollution can lead to the deafness, क्या होता है? साउंड पोल्यूशन, ठीक है ना। अब आगे देखते हैं कौन कौन से हैं। तो क्रॉसवर्ड में हमारा जो है natural disaster, natural disaster, natural disaster मतलब प्राकृतिक आपदा, प्राकृतिक आपदा, प्राकृतिक आपदा का मतलब ऐसी ऐसी डिजास्टर्स, ऐसी घटनाएँ जिनमें आपका कंट्रोल नहीं हुआ करता है, जो आपके कंट्रोल में नहीं होती हैं, जो आपके कंट्रोल से बाहर होती हैं।
आपदा।
जैसे आप बाढ़ आना है रोक नहीं सकते हो आप, वोल्केनो का फटना है आप किसी हालत में नहीं रोक सकते हो, ठीक ना। आप इनसे हाँ थोड़ा सा बचने के उपाय कर सकते हो, बट आप इनसे इनसे इनको रोक नहीं सकते हो। इनको बोलते हैं प्राकृतिक आपदा। क्या बोलते हो?
प्राकृतिक
आपदा। और डिजास्टर का मतलब होता है आपदा, डिजास्टर का मतलब होता है आपदा। इसको दुर्घटना भी कह सकते हो आप। क्या तो देखिए कुछ चीज़ें हैं, जैसे ये जो चीज़ दिख रही है क्या है? सुनामी है। क्या है ये?
सुनामी।
सुनामी। और सुनामी का पहला लेटर जो होता है टी हुआ करता है। ये क्या है? वोल्केनिक एरप्शन है। क्या है ये? वोल्केनिक एरप्शन, ठीक है ना।
अरे यार।
तो चलिए देर ना करते हुए करते हैं क्वेश्चंस। तो अक्रॉस मतलब लेफ्ट टू राइट आपको लिखना है। तो पहला क्वेश्चन थर्ड दिया गया, देखिए क्या पूछा जा रहा है। थर्ड में आपसे पूछा जा रहा है फॉलोइंग, मतलब इसके अंदर लिखना है क्या, blank is a series of huge sea waves caused by the under earthquake, volcanic eruption और लैंडस्लाइड। कह रहा है कि इसमें से कौन सी चीज है जिसमें बहुत बड़ी सी की वेव्स बनती हैं, अंडर सी अर्थक्वेक, जिसका कारण क्या होता है, जो समुद्र होता है ना बच्चों, समुद्र के अंदर अगर अर्थक्वेक आ जाए, भूकंप आ जाए, तो भूकंप आने से क्या होती है, टेक्टोनिक लेयर्स जो होती है ऊपर नीचे हो जाती है। मतलब अर्थ की पोजीशन क्या होती है, ये एक लेयर क्या हो गई, ऊपर हो जाती है, तो इधर का पानी झटके से पूरा का पूरा इधर आ जाता है। तो इस इवेंट को क्या बोलते हैं, सुनामी बोलते हैं। इस डिजास्टर को क्या बोलते हैं, सुनामी।
सुनामी।
तो यहां पर आंसर आएगा सुनामी। ओके, देन बात करते हैं the hollow top up of the volcanic mountain is called. जो ऊपर का टॉप होता है उसको क्या बोलते हैं, उसको जो hollow top of the volcanic mountain is called, जो ऊपर का जो हॉलो टॉप हुआ करता है वोल्केनिक माउंटेन का, ठीक ना, वोल्केनिक माउंटेन का हॉलो टॉप जो हुआ करता है उसको क्या बोला करते हैं, तो वो जो शेप होता है उसको हम बोलते हैं क्रेटर। क्या बोलते हैं?
Crater.
Crater, C R A T E R, C R A T E R.
T E R.
The hollow top of the volcanic mountain is called crater. <coughs> Okay, जो ऊपर का खोखला वाला रहता है ना, इतने शेप को, इस जगह को, इसको हम क्या बोलते हैं, क्रेटर। क्या बोलते हैं, crater. The point under the ground where the earthquake begins is called. The point under the ground, okay, मतलब ग्राउंड के अंदर, ग्राउंड के अंदर, जैसे जमीन के अंदर यहां से अर्थक्वेक स्टार्ट हुआ, अर्थक्वेक जहां से स्टार्ट हुआ है। उस पॉइंट को क्या बोलते हैं बताइए?
Focus.
उस पॉइंट को बोलते हैं फोकस। वेरी गुड, उस पॉइंट को बोलते हैं फोकस। और इसके ऊपर का जो जमीन का पॉइंट होता है उसको क्या बोलते हैं?
Epicentre.
बिल्कुल सही, उसके ऊपर का जो जमीन पे यानी क्रस्ट, क्रस्ट पे जो पॉइंट होता है उसको एपी सेंटर बोलते हैं, और जो नीचे का पॉइंट होता है उसको क्या बोलते हैं? फोकस। तो बच्चों ये होता है फोकस। ओके, एट्थ पॉइंट भी दोनों के। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है फॉलोइंग, ये क्या होता है? Are sudden tremors cause due to the disturbance within the earth crust. Earth के क्रस्ट में डिस्टर्बेंस होने के कारण जो डिस्टर्बेंस आता है, okay, sudden tremors, sudden tremors, thermers नहीं है सॉरी, यहाँ पे ट्रेमर्स जो सडन ट्रेमर्स हुआ करता है उसको आप क्या बोलते हैं? तो Okay exactly ये क्या हुआ करता है?
Earthquake.
Earthquake. Okay, so ninth question में यहाँ पे आएगा अर्थक्वेक। Then tenth की बात करते हैं, spot on the surface of the earth directly above the focus is called. Exactly जो डायरेक्टली फोकस के ऊपर जो अर्थ पे जगह होती है उसको क्या बोलते हैं? एपी सेंटर। क्या बोलते हैं उसको?
Epicentre भी तो बताया था।
एग्जैक्टली एपी सेंटर भी हो गया। चलिए आ जाइए टॉप टू डाउन में, डाउन में आ जाते हैं। <clears throat> Hot molten rocks inside the earth is called. Hot molten rocks inside the earth is called. देखो बाहर निकलने के बाद बन जाता है लावा, मगर जब तक अर्थ के अंदर है तब तक उसका नाम रहता है मैग्मा।
लावा।
जब तक अर्थ के अंदर उसका नाम क्या होता है? मैग्मा। Then second question है, the intensity of the earthquake is measured using a, हाँ बताओ भाई कौन सी स्केल में यूज किया जाता है?
रिचर।
रिचर या उसको रिक्टर भी बोलते हैं हिंदी में। ओके, तो correct answer is Richter scale, R I C H T E R, इसको रिक्टर स्केल भी बोलते हैं, ठीक है ना।
C T E S.
तो आप रिचर से बेहतर इसको रिक्टर स्केल बोलें। क्या बोलेंगे? रिक्टर स्केल। ओके, तो रिक्टर स्केल जो हुआ करता है, और रिक्टर स्केल पे किसमें लिखा जाता है, कौन से इंस्ट्रूमेंट में? सिस्मोग्राफ या सिस्मोमीटर, सिस्मोग्राफ या सिस्मोमीटर। ओके, अगला क्वेश्चन मैं शायद उसी में से है।
जो पेपर में लिखा जाता है ना।
हाँ यस, तो उसको नापने का तरीका है रिचर, उसका स्केल रिचर होता है, बट जो ग्राफ बनता है उसको बोलते हैं क्या? सिस्मोग्राफ। क्या बोलते हैं?
सिस्मोग्राफ।
सिस्मोग्राफ या सिस्मोमीटर। ओके, तो क्वेश्चन है क्या होता है? Is an instrument use to measure the record the intensity, direction and duration of the earthquake. Earthquake की इंटेंसिटी मतलब रफ्तार, डायरेक्शन मतलब दिशा, किस दिशा में था, एंड ड्यूरेशन मतलब कितने समय तक था, इसको नापने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज होता है बताइए?
नहीं पता।
सीज्मोमीटर। क्या होता है?
सीज्मो
यस, है ना। तो सीज्मोमीटर जो इंस्ट्रूमेंट होता है उसका नाम क्या होता है?
सीज्मो
सीज्मोमीटर, ठीक है ना, समझ गए ना। उस इंस्ट्रूमेंट का नाम हुआ करता है सीज्मोमीटर, और जो ग्राफ पेपर इस्तेमाल करता है उसका नाम होता है सीज्मोग्राफ। क्या नाम होता है?
सीज्मोग्राफ।
सीज्मोग्राफ। समझ में आया ना। और जो पूरा का पूरा इंस्ट्रूमेंट होता है वो क्या होता है?
सीस्मोमीटर।
सीज्मोमीटर। जैसे आप अपना वेट नापते हैं, बोलो यस और नो। आप अपना वेट नापने के लिए जिस मशीन का इस्तेमाल करते हैं वो क्या है? वेइंग मशीन। कौन सी मशीन है?
वेइंग
बट आप अपना वेट किसमें नाप के बताते हैं? किलोग्राम में। किसमें बताते हैं?
किलोग्राम।
तो ये उसकी यूनिट है। क्या है उसकी?
यूनिट।
ऐसे भूकंप को नापने की यूनिट क्या है? रिचर है। क्या है? जिसको आप रिचर बोलते हो वो रिक्टर है। क्या है वो?
रिक्टर।
रिक्टर। समझ में आया? तो भूकंप को किसमें नापते हो? किलोग्राम में नापोगे कि रिक्टर में नापोगे?
रिक्टर में।
हाँ, तो भूकंप को रिक्टर में नापते हैं। किससे नापते हैं? हाँ, सीस्मोमीटर।
सीस्मोमीटर।
किससे नापते हैं?
सीस्मोमीटर।
सीस्मोमीटर से नापते हैं। ठीक है, तो, तो ये देखिए आपके सामने जो डिवाइस यहाँ पे दिख रही है, ये देखिए ये जो ग्राफ पेपर दिख रहा है ये कहलाता है सिस्मोग्राफ। क्या कहलाता है? ये देखो जितना तेज भूकंप आया है ये अप एंड डाउन हो रहा है, ये सिस्मोग्राफ जो है ग्राफ बना हुआ है वो सिस्मोग्राफ है।
सिस्मो
समझ में आया ना? ये इसमें देखो ये पेन जो होता है ये लगातार लिख रहा होता है, एक रोलर होता है, ये रोलर हुआ करता है वो लगातार घूमता रहता है।
हाँ।
ओके, और उस पर वो पता चलता जाता है, ठीक है ना। इसको रिक्टर स्केल बोलते हैं, है ना। और रिक्टर स्केल में जो कहाँ तक स्केल होता है, एक से लेके दस तक, एक से लेके दस तक। तो पाँच के ऊपर जो भूकंप होते हैं वो खतरनाक भूकंप माना जाते हैं। ओके, हाँ, ये पूरा सिस्मोग्राफ है। ओके, इसको सिस्मोमीटर, ये पूरी की पूरी डिवाइस होती है, इसको सिस्मोमीटर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं?
मीटर।
सिस्मोमीटर। तो ये पूरी की पूरी डिवाइस सिस्मोमीटर भी कहलाती है। ओके, तो चलिए ये देखा हमने सिस्मोग्राफ एंड सिस्मोमीटर। Then आगे की बात करते हैं। यस, आ, ये हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। A strong storm with fast spinning wind, जब बहुत तेज स्टॉर्म आता है, तूफान आता है, तो उसको क्या बोलते हैं बताइए?
साइक्लोन।
इस नहीं, फास्ट स्पिनिंग विंड्स, स्पिनिंग मतलब घूमने वाली विंड। हाँ, तो घूमने वाली विंड वाला जो तूफान होता है क्या कहलाता है? साइक्लोन। क्या कहलाता है ये?
साइक्लोन।
हाँ, साइक्लोन कहलाता है। ओके, और जो बिजली के साथ आता है उसको बोलते हैं थंडर स्टॉर्म।
मतलब
क्या बोलते हैं?
थंडर साइक्लोन को तो स्टॉर्म भी कहते हैं।
थंडर स्टॉर्म। हाँ, नहीं, साइक्लोन स्टॉर्म तो है, मगर ऐसा स्टॉर्म है जिसमें जो हवा होती है वो घूम घूम करके चलती है। समझ में आया? क्लियर हुआ ना? An extended period of dry weather cause due to short rainfall is called. हाँ, वेरी गुड, ड्रॉट।
ड्रॉट।
ड्रॉट यानी कि सूखा, ड्रॉट यानी कि सूखा पड़ना, तो उसको ड्रॉट कहते हैं।
सूखापन।
An extended period of dry weather मतलब एक्सटेंडेड मतलब बढ़ा हुआ, पीरियड यानी कि समय, ड्राई वेदर यानी कि सूखे मौसम का बढ़ा हुआ समय क्या कहलाता है?
और ड्रॉट और ड्रॉट।
ड्रॉट। ड्रॉट यानी सूखा पड़ जाना, एकदम बारिश वगैरह नहीं होना बहुत दिन तक, तो उसको हम क्या बोलते हैं? ड्रॉट। तो देखो यहाँ पे डायग्राम बनाया हुआ कितना मजा सा, मजे से। देखो ये जो है ये क्या है? फोकस है। क्या ये?
फोकस फोकस
फोकस है। ओके, और ये जो है ये आपका एपी सेंटर है।
एपिसेंटर।
ये क्या है? एपी सेंटर। क्लियर हुआ ना?
ऐसा होता है कि दो फोकस टकराते हैं।
<clears throat> नहीं नहीं, ये एपी सेंटर है। और ये देखो ये साइक्लोन की तस्वीर है जो सैटेलाइट से ली जाती है, ये साइक्लोन की तस्वीर है सैटेलाइट से। तो आजकल क्या होता है, जैसे साइक्लोन जब यहाँ से चला करता है दूर से, मैं व्हाइट कलर के पेन से आपको दिखाता हूँ, तो सैटेलाइट से जैसे साइक्लोन मान लो यहाँ से चला वे ऑफ बंगाल से, तो सेटल जब साइक्लोन यहाँ तक पहुँचने वाला होता है तो उसके काफ़ी पहले सैटेलाइट से देख करके मौसम विभाग क्या होता है बता देता है कि वहाँ के लोग जो हैं हट जाएं, हाँ सैटेलाइट से देख करके हाँ तो ये लोग बता दिया जाता है, टीवी में अनाउंसमेंट हो जाता है।
टीवी वाली।
और वहाँ की गवर्नमेंट क्या करती है, जो कोस्टल एरिया की गवर्नमेंट होती है, वहाँ के जो पास के लोग होते हैं उनको अवेयर कर देती है कि तुम लोग यहाँ से दूर चले जाओ, नहीं तो नुकसान हो जाएगा। तो गवर्नमेंट इनको ले जा करके बहुत दूर शिफ्ट कर देती है, ठीक है ना।
हाँ।
तो तूफान जहाँ भी आता है, हर वर्ष आता है तूफान अपने इंडिया में कहीं ना कहीं, तो इसके बारे में जो गवर्नमेंट होती है और जो सैटेलाइट से देख करके डेटा रीडिंग करके जो साइंटिस्ट होते हैं वो बता देते हैं। चलिए तो अगला देखते हैं, अगला टॉपिक क्या है भाई, मज़ेदार सा टॉपिक दिख रहा है। अगला है sun moon and planets.
sun moon and planet
तो ये तो बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक्स होता है बच्चों के लिए। इसमें सेवेंटी नंबर की वर्कशीट है और इसमें हम पढ़ेंगे सन मून एंड प्लैनेट के बारे में। तो देखते हैं क्या लिखा हुआ है। कंप्लीट the crossword, तो क्रॉसवर्ड तो हम पूरा करेंगे ही। ये देखो भाई साहब, ये मून के इतने पार्ट में सन की लाइट आ रही होती है, इसलिए इतना पार्ट ग्लो हो रहा है, मगर इतने पार्ट में सन की लाइट नहीं पड़ रही, इसलिए ये इतने पार्ट में लाइट ना पड़ने से वो ब्लैक हो गया है। ओके चलिए, अच्छा ये बताइए, ये कौन सा एक्लिप्स आपको दिख रहा है? ये सोलर एक्लिप्स है कि लूनार एक्लिप्स है? हाँ लूनार, बिल्कुल से ये चंद्र ग्रहण है।
ये है लूनर है।
कौन सा है?
चंद्र ग्रहण।
चंद्र ग्रहण यानी कि लूनार एक्लिप्स। ओके ये क्या दिख रहा है आपको बताइए, अर्थ है कि सन है ये?
क्या चीज़?
ये जो दिख रहा है आपके पास डायग्राम, ये अर्थ है कि सन है?
अर्थ।
ये अर्थ नहीं है, ये सन है। क्या है ये?
सर
ये सन है। हाँ ये सन की स्टेजेस आपको दी गई हैं, ये सन है, अर्थ ऐसी नहीं होती भाई, ठीक है ना। अब देखिए ये जो आपके पास दिख रहे हैं, ये कहाँ कहाँ की डायग्राम है बताइए?
मून का लग रहा है।
ये मून का डायग्राम लग रहा है। चलिए आइए देखते हैं, अब कुछ बातें करते हैं, इसके क्वेश्चन देखेंगे। अक्रॉस में सबसे पहले क्वेश्चन नंबर फोर्थ कह रहा है। देखिए फोर्थ नंबर में क्या कह रहा है, sun releases light and heat energy when hydrogen changes it into. Sun के अंदर दो गैसेस, हाइड्रोजन कंटिन्यूअसली हीलियम बदलती है और हीलियम हाइड्रोजन बदलती है। तो सन के अंदर क्या होता है, हाइड्रोजन किसमें बदलती है?
हीलियम।
हीलियम में। ओके तो सन के अंदर हाइड्रोजन किसमें बदलती है?
हीलियम।
हीलियम में, क्योंकि सन के अंदर हाइड्रोजन गैस का फ्यूजन होता है। मैंने बताया था सुबह कि हाइड्रोजन प्लस हाइड्रोजन दो मिल जाते हैं और क्या बनाते हैं?
हाई हीलियम।
हीलियम। क्या बनाते हैं?
हीलियम।
हीलियम। तो आंसर यहां पर क्या आएगा? हीलियम। तो याद रखिएगा सन के अंदर हाइड्रोजन गैस का भंडार है और वो मिलकर के क्या बनाती है? हीलियम।
मतलब कभी खत्म ही नहीं होंगे।
कभी नहीं होगा खत्म। और इस प्रोसेस को बोलते हैं क्या? फ्यूजन। क्या बोलते हैं? कौन सा fusion?
Fusion Nuclear fusion.
Nuclear fusion. Exactly. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सिक्स्थ वाला क्वेश्चन। सिक्स्थ वाला क्वेश्चन कहता है when about three fourth of the moon is lightened, जब लगभग तीन चौथाई मून जो होता है, सेवेंटी फाइव परसेंट मून लाइटेंड होता है, तो इस मून को क्या बोलते हैं?
Warning moon
नहीं, वार्निंग मून तो जब छोटा होता जाता है उसकी कंडीशन को बोलते हैं। जब three fourth moon is lightened, मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट जो मून होता है लाइटेंड होता है। जैसे यहाँ पर देखिए लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट मून जो है ये लाइटेंड है। इस कंडीशन को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं गिब्बस। क्या बोलते हैं?
ये बस।
यस, इस कंडीशन को बोलते हैं gibbous moon. C G I double B O U S, G I double B O U S, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, Are huge round pits that were form when meteorites collided with the moon. हाँ भाई साहब, बताना है आपको कि मतलब चाँद पर बहुत बड़े बड़े गड्ढे बने हैं। क्यों बने हैं? क्योंकि उस पर मीटराइट्स टकराए हैं। क्या टकराए हैं?
Meteoroid
तो उन गड्ढों को क्या बोलते हैं? सुबह भी बताया था उन गड्ढों को क्या बोलते हैं? उन गड्ढों को बोलते हैं क्रेटर्स। क्या बोलते हैं?
crater crater
craters. क्या बोलते हैं? Craters. C R A T E R S, C R A T E R S, समझ गया ना? उनको हम बोलते हैं क्रेटर्स। जब मीटराइट्स, मीटराइट्स क्या होती है? बड़ी बड़ी उल्का पिंड, बड़ी बड़ी उल्का पिंड।
उनका
चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन पढ़ते हैं। एस्टेरॉइड्स भी मीटराइड के जैसे ही होते हैं, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन पढ़ते हैं। Is a thick layer of gases which forms sun atmosphere. Okay, कह रहा है कि is a thick layer of gases. ये देखिए जो सन है, सन के ऊपर जो है एक गैस की लेयर होती है मोटी सी, जो सन का एटमॉस्फेयर बनाती है। Okay, thick layer of gases. तो सन के एटमॉस्फेयर को क्या बोलते हैं पता है आपको?
क्या?
सन के एटमॉस्फेयर को बोलते हैं कोरोना। क्या बोलते हैं?
कोरोना कोविड नाइनटीन
हाँ, ये वैसे ही मिलता जुलता शब्द है। तो जो यहाँ पे जो लेयर होती है, थिक लेयर, गैसेस की लेयर को क्या बोलते हैं? सन के एटमॉस्फेयर बनाने वाली लेयर को बोलते हैं कोरोना।
corona
तो इस लेयर का नाम क्या है?
corona
corona. इस लेयर का नाम है कोरोना, ठीक है ना। अगला question number ten, is the closest star to the earth. Earth के सबसे पास वाला स्टार कौन सा है?
सन
बिल्कुल सही बात है, अर्थ के सबसे पास वाला स्टार जो है सन है। सन भी एक स्टार है।
सन से पास है नहीं कोई वाइट वाइट वाला?
नहीं, कोई नहीं है, कोई नहीं है सन के पास, सन से ज़्यादा पास में कोई स्टार नहीं है। अब आइए बात करते हैं down. The visible surface of the sun which gives gives off light. तो सन का वो वाला पार्ट जो हमको दिखाई देता है, सन का वो वाला पार्ट जो हमको दिखाई देता है, the visible surface of the sun which gives off the light. Okay, तो सन का आपने देखा होगा विजिबल पार्ट जो गोल गोल आपको दिखाई देता है हमेशा। ओके, तो ये वाला पार्ट क्या कहलाता है बताइए, इस पार्ट को क्या बोलते हैं? <clears throat> ओके, देखिए ये पार्ट कैसा होता है, गोला होता कि नहीं होता? गोले को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? स्फीयर। और इससे लाइट निकलती, लाइट को बोलते हैं फोटो। क्या बोलते हैं? फोटो। तो ये कहलाता है फोटो स्फीयर। क्या कहलाता है ये?
फोटोस्फीयर
हाँ, तो ये जो सन का वो वाला पार्ट होता है इसको बोलते हैं हम लोग फोटो स्फीयर। क्या बोलते हैं इसको? Photo sphere. चलिए सेकंड करते हैं। The second full moon of a month is called. हाँ, जो सेकंड फुल मून होता है भाई, एक महीने में जो दूसरा फुल मून आता है, मतलब दूसरी बार पूरा पूरा मून हो जाता है, तो दूसरे फुल मून को हम क्या बोलते हैं?
लूना
आ? नहीं, इसे बोलते हैं ब्लू मून। क्या बोलते हैं?
ब्लू नीला हो जाता
ब्लू मून। हाँ, जो सेकंड फुल मून होता है उसे ब्लू मून बोलते हैं। अरे नीला नहीं हो जाता, उसका नाम है ब्लू मून। क्या नाम है?
ब्लू
ब्लू मून उसका नाम है। जब दूसरी बार आपका सफ़ेद पूरा हो जाता है, ओके, जब दो बार पूर्णिमा पड़ती है, फुल मून मतलब पूर्णिमा, फुल मून मतलब तो दो बार जब पूर्णिमा पड़ती है तो उसे बोलते हैं ब्लू मून, ठीक है ना।
पूर्णिमा
अगला, A eclipse occur when earth comes in between sun and moon, very simple, lunar eclipse, lunar eclipse हो जाएगा। ओके, अगला, in, in, uh, phase the size of light, uh, lighted part of the moon increases. हाँ, अभी मैंने बताया था कि सुबह कि लाइट लगातार घटती है। ओके, लाइट लगातार घटती है, तो उसको मैंने क्या बताया था, वैनिंग। क्या बोला था, waning, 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 yes waning.
Waning warning
लगातार मून छोटा होता जाता है। अब उस फेज का नाम बताओ जिसमें लाइट लगातार बढ़ती जाती है, उसको क्या बोलते हैं, वार्निंग का उल्टा।
warning
हाँ, वार्निंग में लगातार मून का काला पार्ट बढ़ता जाता है। अब सफेद पार्ट बढ़ने वाले को क्या बोलेंगे, बोलो, सफेद पार्ट, मोम के जैसा सफेद पार्ट होता जाता है ना, और मोम को क्या बोलते हैं, वैक्स। क्या बोलते हैं, वैक्स। तो ये कहलाता है वैक्सिंग। क्या कहलाता है, हाँ, रटने के लिए इसका नाम क्या हो जाएगा, वैक्सिंग।
vaccine
क्या बोलते हैं इसको, वैक्सिंग।
vaccine हाँ।
समझ में आया? तो वैक्सिंग में लगातार मून का साइज क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है। अगला है seventh question. Seventh question is the coldest planet of the solar system. Very simple, बिल्कुल सही भाई, यूरेनस है ना, सबसे ज्यादा दूर है तो सबसे ज्यादा कोल्ड भी होगा।
Uranus.
दुनिया सबसे ज्यादा कोल्डेस्ट प्लानेट कौन सा है, यूरेनस।
सबसे ज़्यादा दूर है।
हाँ जी, ओके। <clears throat> चलिए आगे बात करते हैं। देखिए एयर एंड वाटर आ चुका है, अगला टॉपिक है हमारा seat number 16, air and water. <clears throat> आइए करते हैं, देखते हैं क्या क्या क्वेश्चंस दिए गए एयर एंड वाटर में। ओके ओके ओके, यस, पहला क्वेश्चन नंबर 4 दिया गया है एयर एंड वाटर में। Uh, sucking juice through a straw is based on the. देखो जब आप जूस ये रखा हुआ है और जब आप जूस को सक करते हो, अपनी तरफ लेते हो, तो ये ऊपर क्यों आता है? क्योंकि आपके मुंह के अंदर का प्रेशर लो होता है और इधर का प्रेशर क्या होता है, हाई, तो इसलिए ये इधर से इधर आता है।
Air pressure
exactly, तो ये किस वजह से आता है? एयर प्रेशर की वजह से। किसकी वजह से आता है?
air pressure
Air pressure. Correct answer air pressure. Next है, uh, air contains about 75%, 78% by nitrogen.
nitrogen
सबको पता है कि एयर के अंदर क्या होती है, नाइट्रोजन होती है। चलिए, smoke and fog combine together to form. Smoke and fog मतलब धुआं, स्मोक यानी कि धुआं, और फॉग, फॉग यानी कि कोहरा, फॉग यानी कि कोहरा, समझ गए ना।
कोहरा।
स्मोक और फॉग दोनों मिलकर के क्या बनाते हैं, दोनों मिलकर के बनाते हैं स्मॉग। क्या बनाते हैं?
स्मॉग
हाँ, स्मॉग। ओके, स्मोक मतलब कि धुआं और फॉग मतलब कि कोहरा। फॉग मतलब
स्मॉग से कुछ पोल्यूशन होता है।
हाँ, एक पोल्यूशन का टाइप ही है स्मॉग, है ना, मतलब चीज़ें दिखती नहीं है, आपको विजिबिलिटी कम हो जाती है, that is called smog. चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन।
थोड़ी देर के लिए कम होती है हमें
नेक्स्ट क्वेश्चन है 8 number question, method of removing soluble impurities from water by evaporation followed by the condensation. हाँ भाई देखो, method of removing soluble impurities from water by evaporation followed by condensation. जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कि तुम <clears throat> तुमने पानी में शक्कर मिला दी है, पानी में क्या मिला दी है? शक्कर। तो क्या बन गया होगा? शरबत। क्या बन गया होगा? शरबत। अब आप क्या करते हो, अब आप इस पानी को गर्म करते हो और यहाँ से इस तरीके से इस पानी को उबालते हो और इसमें एक ट्यूब लगी होती है पानी के ऊपर से, बोले ऐसा नो, एक ट्यूब लगी होती है और यहाँ पर एक जार लगा होता है और इस जार के चारों तरफ क्या लगा रखी है आपने? बर्फ लगा रखी है। क्या लगा रखी है? बर्फ। तो इस प्रोसेस को देखो क्या होगा, जैसे ही आप गर्म करोगे तो पानी भाप बन के उठेगी नहीं उठेगी?
हाँ हाँ।
बोलो। और भाप इसमें से अंदर आएगी, बोलो ऐसा नो, और इसके अंदर जाएगी और जैसे ही भाप को ये बर्फ मिलेगी तो भाप ठंडी हो जाएगी और भाप ठंडी होके क्या बन जाएगी?
यस। हाँ।
पानी की बूंद, पानी की बूंद।
वो
और शक्कर यहाँ पे रह जाएगी नीचे नीचे, क्योंकि पूरा पानी बन के उड़ के यहाँ आ जाएगा और शक्कर इधर पे बच जाएगी नहीं बचेगी बताओ?
हाँ। हाँ बन जाएगा।
तो मतलब मजे की बात हुई, मतलब पानी और शक्कर आपने अलग अलग कर लिया कि नहीं कर लिया?
हाँ कर
शक्कर इधर बच जाएगी और पानी इधर बच जाएगा, बोलो यस और नो। इधर पानी आ गया और इधर, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं?
शक्कर। सॉल्युबिलिटी
नहीं, सॉल्युबिलिटी नहीं बोलते इसको। ये पानी और शक्कर आपने अलग कर लिया, इसको क्या बोलते हैं?
सॉल्यूशन क्या?
नहीं, इस प्रोसेस को अलग अलग करने को हम बोलते हैं डिस्टिलेशन। क्या बोलते हैं?
डिस्टिल
हाँ, देखो क्या लिखा, method of removing soluble impurity. Soluble impurities मतलब घुलने वाली इंप्योरिटीज को पानी से अलग करना बाई एवेपोरेशन। एवेपोरेशन मतलब भाप बना करके, एवेपोरेशन मतलब भाप बना करके, एंड बाई कंडेंसेशन, कंडेंसेशन मतलब ठंडा करके।
भाप
तो इस प्रोसेस को अपन बोलते हैं एवेपोरेशन। क्या, सॉरी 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 डिस्टिलेशन।
डिस्टिल डिस
क्या बोलते हैं? डिस्टिलेशन। एवेपोरेशन का मतलब तो भाप बनाना होता है।
भाप बनाना।
चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन करते हैं। Following increases the rate of sedimentation. Sedimentation की रेट कौन सी चीज इंक्रीज कर देती है? देखो इस, ये अभी आपके सिलेबस में नहीं है, आपको समझ में भी नहीं आएगा। इसको बोलते हैं लोडिंग। क्या बोलते हैं इसको? तो लोडिंग जो होती है सेडिमेंटेशन की रेट इंक्रीज कर देती है, इसको छोड़ दो, इसका आंसर है लोडिंग। अगला क्वेश्चन है कि is the outermost layer of the atmosphere which marks the beginning of the space. It is the outermost layer of the atmosphere which marks the beginning of the space. ये भी आपके काम का नहीं, इसको भी छोड़ दो। और आउटर मोस्ट स्फीयर को बोलते हैं एक्सोस्फीयर के, है ना, एक्सोस्फीयर।
Exosphere
तो इसके बारे में ज़्यादा जानकारी आपको नहीं लेनी अभी, इसको छोड़ दो। चलो आगे देखते हैं अगला, a layer of following protect us from the harmful ultraviolet radiation. ये तो याद हो गया आपका, ozone layer.
O ozone layer
Ozone layer, ozone का फार्मूला था O three.
O three
Okay, next question, method of removing insoluble impurities. Insoluble मतलब बिना घुलने वाली इंप्योरिटीज को छानना प्रोसेस इस passing impure water through a filter paper is called. Yes, एक छन्नी जैसा पेपर होता है जिसके ऊपर आप कुछ चीज़ों को डालते हो, जैसे पानी और चौक के अपने सोल्यूशन को डाला तो पानी नीचे चला आएगा नीचे, बोलो हाँ, और चौक का पाउडर ऊपर रह जाएगा।
और चॉक पाउडर ऊपर।
इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं?
इस प्रोसेस को बोलते हैं फिल्ट्रेशन। क्या बोलते हैं?
फिल्ट्रेशन
हाँ, तो याद रखिएगा इसकी प्रोसेस ये है कि जहां पर फिल्टर पेपर इस्तेमाल करोगे उस प्रोसेस का नाम होता है फिल्ट्रेशन। क्या होता है?
फिल्टर
फिल्ट्रेशन। चलिए अगला क्वेश्चन है, setting down heavy impurities at the bottom of the container. भाई सेटिंग डाउन, आज ही मैंने सुबह बताया था कि अगर हैवी इंप्योरिटीज जैसे रेत में आप मिला दो पानी को तो थोड़ी देर में रेत के पार्टिकल कहाँ बैठ जाएंगे?
नीचे।
नीचे। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? और पानी को आप अलग कर लो तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? इस प्रोसेस को बोलते हैं सेडिमेंटेशन। क्या बोलते हैं?
सेडिमेंटेशन
सेडिमेंटेशन, ठीक है ना। अगला, within the thermosphere there is another layer which plays an important role in wireless communication. हाँ, ये थोड़ा बहुत हाई लेवल का है। एक थर्मो, थर्मोस्फेयर में एक लेयर हुआ करती है, जैसे ये देखिए, ये एटमॉस्फेयर है, ये थर्मोस्फेयर है। क्या है ये?
थर्मोस
थर्मोस्फेयर। अब थर्मोस्फेयर में एक लेयर हुआ करती है, है ना, जिससे क्या होता है, सिग्नल जा करके वापस आ जाता है, सिग्नल जा करके वापस आ जाता है, जिससे यूज किया जाता है रेडियो ट्रांसमिशन में, रेडियो बजाए जाते हैं।
वापस
क्या बजाए जाते हैं?
रेडियो
रेडियो। आप देखो यहाँ पे, जैसे यहाँ से मान लो रेडियो से कोई वेव निकली तो ये टकरा करके फिर इस हिस्से में वापस आ जाएगी। मतलब इंडिया से कोई सिग्नल छोड़ा गया और यहाँ से टकरा के वापस आ गया, और वो कहाँ सुनाई दे रहा है? अमेरिका में। कहाँ सुनाई दे रहा है?
देगा भी।
बिल्कुल। तो इस लेयर को क्या बोलते हैं बेटा? इस लेयर का नाम है आयनोस्फीयर। क्या नाम है?
आइनोस्फीयर
हाँ, और ये किसका पार्ट है? ये थर्मोस्फेयर का पार्ट है।
थर्मोस्फीयर का थर्मोस्फीयर
किसका पार्ट है ये? थर्मोस्फेयर का पार्ट है। So this is called ionosphere. समझ में आ गया?
हाँ आइनोस
तो आंसर इसका क्या होगा? इससे बोला गया है, बताइए कि ऐसी कौन सा thermosphere within the thermosphere, thermosphere का हिस्सा बताना है जो कि वायरलेस कम्युनिकेशन, वायरलेस मतलब बिना तार वाले, बिना तार वाले, तो सिग्नल एक जगह से भेजोगे लौट करके वापस आ जाएगा, तो इसको बोलते हैं आयनोस्फीयर, ठीक है ना।
तारवा आइनोस्फीयर
चलिए आगे करते हैं। तो ये हमारा हो चुका है पूरा। अब नेक्स्ट करते हैं वर्कशीट नंबर 15। वर्कशीट नंबर 15 में देखिए क्या है, force, energy and simple machine. तो ये फोर्स है, एनर्जी है, सिंपल मशीन है। पहले पार्ट में आपको क्या दिखाई दिया है, देखिए कंघी है, और कंघी के साथ आपको मैंने एक दिन एक्सपेरिमेंट करके बताया था युवराज, छोटे छोटे टुकड़े कागज के चिपक जाते हैं, चिपकते हैं कि नहीं चिपकते?
हाँ।
तो इसका रीज़न क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी। क्या रीज़न होता है? इलेक्ट्रिसिटी। ये देखिए क्या दिख रहा है, ये स्क्रू ड्राइवर है, है ना।
स्क्रू ड्राइवर
ये देखिए क्या मछली पकड़ने वाला कांटा है, फिशिंग रॉड है, और ये क्या है, ओपनर है।
फिशिंग रॉड
क्या है ये?
ओपनर क्या करता
ओपनर, कोल्ड ड्रिंक का ढक्कन खोलने के लिए जो ओपनर यूज होता है ना। चलिए आइए देखते हैं तो क्वेश्चन क्या है, अक्रॉस में देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, in a <clears throat> pulley effort and load move in same direction. In a pulley effort and load in a same direction. भाई पुल्ली क्या होती है? आपने शायद कभी कुआं देखा हो तो कुएं में एक ऐसा छल्ला पड़ा रहता है, और ये देखिए, हाँ बिल्कुल, और यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर इधर पे एफर्ट लगाते हैं।
फैगो फ्लैग फ्लैग होस्टिंग में यूज़ होता
क्या लगाते हैं?
है।
एफर्ट मतलब ताकत लगाते हैं, खींचते हैं ना ऐसे ही तरफ, अंदर की पीछे की तरफ, हाँ है ना। और टंकी भी कहाँ चली जाती है? ऊपर।
ऊपर ऊपर।
कहाँ चली जाती है? तो in a pulley effort and load move in same direction, मतलब आप इसको यहाँ खींचते हो, सेम डायरेक्शन में ये दोनों मूव होते रहते हैं, इधर ये इधर आता है, ये भी इधर आता है। तो कौन सी पुल्ली कहलाती है? इसको बोलते हैं मूवेबल पुल्ली। कौन सी पुल्ली?
मूवेबल।
हाँ, तो ये पुल्ली हुआ करती है।
फ्लैग होस्टिंग में होती है।
हाँ, फ्लैग होस्टिंग में भी पुल्ली लगी होती है थोड़ा सा फ्लैग के पास में, इसको मूवेबल पुल्ली बोलते हैं। चलो भाई, which is an example of wheel and axle. Wheel और एक्स, हाँ screw driver, very good.
स्क्रू ड्राइवर।
Screw driver में व्हील और एक्सल, हाँ एक्सल मतलब ये, ये बेटा ये कहलाता है व्हील।
एक्सल क्या होता
ये क्या कहलाता है?
we
जो पार्ट आप घुमाते हो ये ताकत लगा के उसे क्या बोलते हैं? व्हील, चका।
we
ओके, और ये किसका काम कर रहा है? एक्सेल का। ये किसका काम कर रहा है?
x.
Excel का, क्योंकि आपका चका घूम रहा है यहाँ पे और ये पकड़ करके दूसरे को घुमाता है कि नहीं घुमाता है?
हाँ। और ये लास्ट वाला पॉइंट
वही तो, ये, ये घुमाता है दूसरे को कि नहीं घुमाता बताओ? तो ये कहलाता है व्हील और ये कहलाता है एक्सेल।
एक्सल।
तो व्हील एंड एक्सेल प्रोसेस किसकी है? स्क्रू ड्राइवर की। किसकी है? स्क्रू ड्राइवर।
स्क्रू ड्राइवर
तो स्क्रू ड्राइवर जो एग्जाम्पल होता है वो व्हील एंड एक्सेल का होता है। ओके चलिए, <clears throat> yes seventh, what is a second class lever. Second class lever क्या होता है? सेकंड क्लास लीवर, अब भाई ये लीवर ही तो है, है कि नहीं है?
क्या?
लीवर, बॉटल ओपनर, लीवर है कि नहीं है? बॉटल ओपनर, भाई लीवर आपने पढ़ा है ना फिफ्थ क्लास में, लीवर क्या होता है? फोर्स लगा के आपने देखा होगा, वो टीवी में आता था कि अलमारी गिर जाती थी एक मैडम के ऊपर, तो बच्चे क्या करते थे, एक वो एक लकड़ी का वो लाते थे, रॉड लाते थे और उसको रख करके दबा देते थे, याद है ना?
हाँ। हाँ।
तो लीवर सिस्टम तो ऐसे ही तो इसमें होता है। बॉटल ओपनर में क्या होता है, यहाँ से पकड़ करके नीचे दबा देते हैं तो बॉटल खुल जाती है, समझ गए ना?
अरे वाह।
तो बॉटल ओपनर क्या होता है, एक लीवर के जैसे काम करता है। किसके जैसे काम करता है?
लीवर।
लीवर के जैसे, ठीक ना।
हाँ।
चलो अगला, support on which lever turns. हाँ देखो लीवर को टर्न करने के लिए एक सपोर्ट होता है, जैसे आपको याद होगा अलमारी यदि यहाँ पर गिरी पड़ी हुई है तो एक बीच में आपको कुछ डंडा लगाना पड़ेगा, लगाना पड़ेगा ना, और इसके नीचे ऊपर से नीचे की तरफ अलमारी में जाके वो कुछ फंसेगा, लीवर फंसेगा, और फिर ऊपर इधर से आपको उसके ऊपर खड़े होना पड़ेगा, जिससे इसके ऊपर ये घूमेगा।
हाँ। हम्म,
घूमेगा कि नहीं घूमेगा?
घूमेगा।
हाँ क्लियर हुआ ना। तो ये जो बीच में सपोर्ट लगाते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? इस सपोर्ट को बोलते हैं फलक्रम। क्या बोलते हैं?
फलक्रम।
हाँ फलक्रम। ओके क्लियर हो गया?
नहीं
नहीं हुआ क्लियर से? ओके ये देखिए आपके पास में बॉटल है, बोलो यस और नो। ओके ये आपके पास बॉटल है। अब मान लो यहाँ पर तुम अपना हाथ लगाओ, मुझे यहाँ पर तो आपके हाथ को उठाना है, तो मैं यहाँ से क्या करूँगा, इसको घुमाऊंगा, दबा सकता हूँ ना, तो ये बीच में सपोर्ट चाहिए ना।
हाँ।
अगर ये सपोर्ट नहीं चाहना पड़ता तो मैं आपके हाथ को नहीं उठा पाता ना, है ना, क्योंकि ये ये आएगा ही नहीं तो सब आपके हाथ उठेगा ही नहीं।
नहीं
बोले यस और नो। तो ये जो बीच में सपोर्ट लग रहा है उसको बोलते हैं फलक्रम। क्या बोलते हैं? फलक्रम। क्लियर हो गया? यस। अगला है क्वेश्चन नंबर टू।
ये शीट नंबर कौन सी चल रही है? ओके this is fifteen fulcrum हो गया है। ओके then इसके बाद देखिए हाँ this force as a non contact force this force is a non contact force तो आपके पास ऐसा फोर्स जो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स होता है तो वो फोर्स क्या होता है?
Non
इलेक्ट्रोस्टैटिक कौन सा फोर्स होता है?
इलेक्ट्रोस्टैटिक
इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो होता है वो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स होता है। समझ गया ना?
हाँ नॉन
और इसके साथ के साथ मैग्नेटिक फोर्स भी है, वो हाँ पकड़ना नहीं पड़ता।
मैग्नेटिक फोर्स जिसको पकड़ना नहीं पड़ता।
दो मैग्नेट के बीच में देखा होगा, बिना कॉन्टैक्ट के लगता है ना तो मैग्नेटिक फोर्स भी क्या है?
हाँ।
नॉन कॉन्टैक्ट है। क्लियर है ना?
नॉर्थ नॉर्थ से कर दो तो वो फेंक देता है एक दूसरे को।
बिल्कुल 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 सही बात है। हाँ। ठीक है ना? क्लियर हो गया? फिशिंग रॉड is a अब याद कर लो फिशिंग रॉड जो होता है वो थर्ड क्लास लीवर होता है।
थर्ड क्लास
हाँ थर्ड क्लास लीवर, ठीक है ना? ओके यस आप छत पे खड़े हैं कि नहीं खड़े हैं मान लीजिए? छत पे खड़े हुए ना, अगर आप यहाँ से कूदेंगे तो ज़मीन में जाएँगे कि नहीं जाएँगे?
जाओ।
क्योंकि आपके पास छत में एनर्जी होती है। छत में क्या होती है?
एनर्जी
एनर्जी। जब आप किसी भी पोजीशन पे होते हैं तो आपकी पोजीशन की वजह से जो एनर्जी होती है उसको बोलते हैं पोटेंशियल एनर्जी। कौन सी एनर्जी?
पोटेंशियल है।
कौन सी एनर्जी? आप किसी स्प्रिंग को दबाते हैं तो स्प्रिंग को दबा के छोड़ेंगे तो स्प्रिंग अपने आप वापस आएगी कि नहीं आएगी?
पोटेंशियल हाँ। आई
आएगी ना। तो स्प्रिंग को दबाने पर कौन सी एनर्जी थी उसके पास? पोटेंशियल एनर्जी। कौन सी एनर्जी?
पोटेंशियल एनर्जी हाँ।
समझ में आया? फ्रिक्शन फोर्स। फ्रिक्शन फोर्स आपने देखा, फ्रिक्शन मतलब घिसटना। फ्रिक्शन मतलब जब कोई चीज एक दूसरे के ऊपर घिसटती है तो सरफेस में क्या लगता है? फोर्स लगता है। क्या लगता है?
फोर
फोर्स। तो फोर्स कहाँ लगता है? कॉन्टैक्ट सरफेस में। कहाँ लगता है?
कॉन्टैक्ट सब
जहां पे वो कॉन्टैक्ट करती है। यस और नो?
यस
आपके जूते चप्पल देखे होंगे घिस जाते हैं, है ना? जमीन में चलने से आपके जूते चप्पल क्या होते हैं?
यस
घिस जाते हैं। Because कौन सा फोर्स है? फ्रिक्शन फोर्स कॉन्टैक्ट फोर्स है। कौन सा फोर्स है?
कॉन्टैक्ट
कॉन्टैक्ट फोर्स है। ठीक है ना? चलिए, which energy help us to see you things around. कौन सी एनर्जी आपको देखने के लिए मदद करती है? सो सिंपल, लाइट एनर्जी भाई। कौन सी energy?
हाँ Light
Light energy. Okay, object that needs to move is called. ऐसे ऑब्जेक्ट जिनको एक स्थान से दूसरे स्थान तक हमको ले जाना पड़ता है उनको हम क्या बोलते हैं फिजिक्स में? उनको हम बोलते हैं लोड। क्या बोलते हैं?
लोड
लोड यानी वजन। लोड यानी ऐसी चीज़ें जिनको हमको एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाना पड़ता है उनको हम लोड बोलते हैं।
वजन
आइए देखिए, ये आपके पास सिंपल मशीन्स हैं। क्या है ये?
सिंपल मशीन
तो सिंपल मशीन हमारी ज़िंदगी में भी बहुत इस्तेमाल होती हैं। ये देखिए आपके सामने सिंपल मशीन है, ये साइकिल है। ये क्या है?
cycle cycle
cycle में भी बहुत ही ये सिंपल मशीन, देखिए चेन या यूज होती है इसमें, हाँ या ना?
यहाँ
ये क्या है अपने पास में? ये अपना एक्सल है। क्या है ये?
एक्सल हाँ।
समझ में आ गया ना? क्लियर हो गया? तो ये चेन है और यहाँ पे दूसरी पुल्ली होती है।
पुल्ले
<clears throat> हाँ पुल्ली, एक छोटी पुल्ली होती है पीछे और एक दूसरा, मतलब एक तरीके से एक बड़ा एक्सल आगे होता है, एक छोटा एक्सल पीछे होता है।
पीछे
ठीक है ना? यस, ये भी एक क्या है? मशीन होती है। कैची क्या होती है? एक प्रकार की मशीन होती है।
मशीन
ओके, ये देखो, ये चिमटी हो, क्लिप होती ना, जैसे चीज़ों को पकड़ते हैं, है ना, छोटी छोटी चीज़ों को पकड़ते हैं, क्लिप क्लिप क्लिप।
चिमटी
ओके, टोंग भी बोलते हैं इसको। तो आइए देखते हैं क्वेश्चंस क्या है। नंबर वन, हाँ कहाँ है?
ऊपर भी थी
हाँ ये भी एक आएगा, इसको क्रैम क्रैंक शाफ्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको?
क्रैंकशाफ्ट क्या काम कर
क्रैंक शाफ्ट। तो ये बहुत बड़ी बड़ी मशीनों में इस्तेमाल होता है, घड़ी वगैरह में इस्तेमाल होता है, ठीक है ना, गाड़ियों वगैरह में, बड़ी गाड़ियों में इस्तेमाल होता है। चलिए, तो कौन सी नंबर वर्कशीट चल रही है? फिफ्टीन चल रही है, आई थिंक फोर्टीन है। तो देखिए नंबर वन, अब फोर्स अप्लाइड is referred. कोई भी फोर्स जो है लगाया जाए उसको क्या बोलते हैं? एफर्ट। क्या बोलते हैं?
एफर्ट
कोई भी फोर्स जो लगाया जाता है उसको क्या बोलते हैं?
एफर्ट
एफर्ट। समझ गए ना, एफर्ट, ठीक है ना। नेक्स्ट <clears throat> नेक्स्ट अगला है, this are wheels with teeth and notch. ये जो आपके सामने दिख रहा है ये टीथ एंड नॉच, ये देखो ये अपने पास है, ये इसके टीथ हैं, ये क्या है इसके टीथ हैं, ओके।
टीथ
और ये जो निकला हुआ है ये नॉच है, क्या है ये?
not
notch है। तो टीथ और नॉच के सिस्टम को क्या बोलते हैं? गियर। क्या बोलते हैं?
gear
gear. कभी गाड़ी का गियर खुलेगा तो आपको दिखाऊंगा, गाड़ी के गियर के अंदर भी ऐसा ही होता है, टीथ एंड नॉच हुआ करते हैं, टीथ एंड notch.
not
तो टीथ एंड नॉच के जो व्हील्स होते हैं, the wheels gear are wheels with teeth and notch, तो ये होते हैं गियर, गियर्स, ठीक है ना।
not
क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
हाँ।
Okay, what is a complex machine? तो साइकिल, बाइसिकल, बाइसिकल क्या है?
कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स
कॉम्प्लेक्स मशीन है। कॉम्प्लेक्स मतलब कठिन, जटिल, है ना, एक जटिल मशीन है। क्लियर, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
हाँ।
हम्म। Which is a third class lever. तो यहाँ पे जो सीजर है अपने पास में, ट्वीजर्स जो दिख रहा है, ट्वीजर, ये देखो, tweezer is a third class lever, ठीक है ना।
आपने दोबारा फिर से बोला।
ये देखो, ये देखो इधर ट्वीजर, हाँ वो भी है ना, वो भी, वो भी थर्ड क्लास लीवर है। और ये जो आपके पास दिख रहा है इसको ट्वीजर बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको?
Teaser
Tweezers, tweezers, T W double E Z E R S, Z E R S. ये कौन सा लीवर है? ये थर्ड क्लास लीवर है। थर्ड क्लास लीवर चीज़ों को उठाने के लिए लगता है, इसको बोलते हैं थर्ड क्लास लीवर।
लीवर थर्ड क्लास क्यों लगा?
अब वो कुछ वजह है, वो आपको हम आगे बताएंगे। मैग्नेटिक फोर्स कैसा फोर्स है बोलो, कॉन्टैक्ट की non contact?
Non contact
very good बेटा, ये नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है। ओके, और कौन सा फोर्स कॉन्टैक्ट फोर्स है बोलो? अभी अभी बताया था मैंने, चप्पल जमीन पे घिसती है ना, तो कॉन्टैक्ट होता कि नहीं होता?
हाँ।
तो कौन सा फोर्स है?
हाँ कौन फ्रिक्शन फोर्स फ्रिक्शन
फ्रिक्शन फोर्स। कौन सा फोर्स? फ्रिक्शन फोर्स। तो फ्रिक्शन फोर्स कैसा फोर्स होता है? कॉन्टैक्ट फोर्स। चलें, क्लियर हो गया। अब डाउन चलें। ओके, अब pulley changes to direction of the force but does not reduce the effort.
हाँ तो
A pulley changes to the direction of the force but does not reduce the effort. एक पुल्ली जो होती है, है ना, एक जो पुल्ली हुआ करती है वो क्या करती है? डायरेक्शन ऑफ द फोर्स बदलती है मगर एफर्ट नहीं बदलती है। तो कौन सी पुल्ली? फिक्स्ड पुल्ली। कौन सी पुल्ली? देखो कैसे, ये मान लो कहीं कुएं पर पुल्ली लगी हुई है, बोलो हाँ है ना, ये तुम खींच रहे हो, तुम फोर्स किस तरफ लगाओगे? नीचे की तरफ, बोलो हाँ है ना, क्योंकि तुम खींच रहे हो।
नीचे।
और यहाँ पे टंकी है, टंकी से फोर्स कहाँ आएगा?
हाँ।
ऊपर आएगा, तभी तो बाल्टी ऊपर खींच के आएगी, हाँ है ना।
पर
तो पुल्ली क्या करती है? फोर्स की डायरेक्शन को बदल देती है। यहाँ पर इस तरफ ये है नीचे और यहाँ हो गया क्या ये ऊपर।
हाँ।
कौन सी पुल्ली है? फिक्स्ड पुल्ली। कौन सी पुल्ली?
फिर
चलो अगला, Is an example of first class lever. कौन है example of first class lever? तो फर्स्ट क्लास लीवर का एग्जाम्पल है सीजर। कौन है?
Caesar अच्छा।
Scissor, S C I double S O R S. कैंची जो हुआ करती है वो फर्स्ट क्लास लीवर है। कौन सा लीवर है?
फर्स्ट
फर्स्ट क्लास लीवर है, ठीक है ना। चलिए अगला, a rolling ball stops after some time. एक कोई बॉल है, अगर वो जमीन पे लुढ़क करके आ रही है, कुछ देर के बाद रुक जाएगी कि अपने आप चलती रहेगी?
रुक जाएगी।
क्यों रुक जाएगी, किस वजह से, उस पर क्या लग रहा है,
क्या?
क्यों रुक जाएगी वो बॉल अपने आप?
नहीं पता।
क्यों नहीं पता भाई। फ्रिक्शन नहीं लगता क्या बॉल पे?
हाँ।
लगता है ना, तो वो किसकी वजह से रुक जाएगी? फ्रिक्शन की वजह से। किसकी वजह से? फ्रिक्शन की वजह से रुक जाएगी। यस और नो। अच्छा, refrigerator works on which energy? Refrigerator किस एनर्जी पर काम करता है?
रेफ्रिजरेटर
हाँ, फ्रिज को चलाने के लिए कौन सी एनर्जी देते हो? रेफ्रिजरेटर के लिए कौन सी एनर्जी लगती है बताइए? अरे बिजली में प्लग लगाते हो नहीं लगाते हो?
हाँ।
तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी लगेगी नहीं लगेगी?
हाँ।
तो आंसर क्या होगा? इलेक्ट्रिकल एनर्जी। कौन सी एनर्जी?
इलेक्ट्रिकल है।
इलेक्ट्रिकल एनर्जी। आया समझ में ना?
हाँ।
तो फ्रिज के लिए कौन सी एनर्जी लगती है?
इलेक्ट्रिकल
इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है ना। अब बात करते हैं <clears throat> मैटर एंड मटेरियल्स। ये थोड़ा नया है और इसकी काफ़ी सारी आपको जानकारी नहीं होगी मैटर एंड मटेरियल के बारे में, ठीक है ना। चलो तो खैर कोई बात नहीं, देखते हैं अपने पास ये कौन सा आ चुका है, थर्टीन। ओके, वर्कशीट थर्टीन। चलिए, tearing a paper, tearing a paper is what type of change? भाई दो टाइप के चेंज होते हैं, फिजिकल और केमिकल।
फ़िज़िकल और केमिकल फ़िज़िकल चेंज
हाँ वेरी गुड, क्योंकि इसमें कोई नया चीज़ नहीं बनती है तो इसको क्या बोलते हैं?
हाँ Physical change
physical change. तोड़ना, मरोड़ना, ये सब कौन से चेंज होते हैं?
हाँ।
Physical change.
Physical change
A change in which new substance is formed, different properties is called very good, chemical change.
chemical change
जिसमें नया सबस्टांस बन जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? Chemical change.
chemical
Example, आप रात को दूध रखते हो और सुबह क्या बन जाता है?
हाँ।
दही। ये कौन सा चेंज है?
केमिकल
केमिकल चेंज, क्योंकि केमिकल ही बदल गया। समझ में आया ना?
हाँ।
Yes. <clears throat> Liquid that do not mix with each other. जैसे आप पानी में तेल मिलाइए तो पानी नीचे नीचे चला जाता है और तेल कहाँ जाता है? ऊपर ऊपर।
ऊपर नहीं है।
पानी में तेल कभी मिलता नहीं है। अभी गुड़िया ने पानी में तेल मिला दिया था, याद होगा, तो पूरा पूरा तेल क्या कर लिया हम लोगों ने, अलग कर लिया था, तो है ना, तो तेल पूरा अलग हो गया था और पानी नहीं, छान के नहीं, अपने आप ऊपर ऊपर आ गया था, है ना, अपने आप ऊपर से आ गया था, है ना।
हाँ। छान के
तो आप भी मिला करके देख सकते हैं, पानी में तेल अगर आप मिला लेंगे तो तेल पूरा ऊपर ऊपर आ जाएगा, तो आप अलग कर लेंगे। तो ऐसे लिक्विड जो आपस में मिलते नहीं हैं उनको कौन से लिक्विड बोलेंगे, मिसिबल या इमिसिबल?
इमिसिबल
बिल्कुल सही, ऐसे लिक्विड को बोलते हैं इमिसिबल। ऐसे लिक्विड क्या कहलाते हैं?
इमिसिबल
Immiscible. Spelling I double M I S C I B L E, immiscible. अगला question, soil with dead and decaying matter is called. Soil with dead and decaying matter is called. Soil with dead and decaying matter is called. Uh, मतलब कि जो चीज़ें मर चुकी होती हैं और वो उनका अलग अपने आप ख़त्म होती जाती हैं धीरे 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 धीरे।
बायोडिग्रेडेबल।
नहीं नहीं, वो तो होती ही बायोडिग्रेडेबल। तो उससे जो मिट्टी बनी होती है उस मिट्टी को क्या बोलते हैं?
क्या बोलते हैं?
उस मिट्टी को बोलते हैं ह्यूमस। क्या बोलते हैं?
ह्यूमस।
हाँ, H U M U S, है ना, ह्यूमस। अगला है the main mineral present in the sandstone. Sandstone मतलब रेत के अंदर जो मिनरल प्रेजेंट होता है उसको क्या बोलते हैं?
क्वार्ट्ज।
वेरी गुड, क्वार्ट्ज।
कहाँ लिखा?
ये लिखा है भाई क्वार्ट्ज, है ना, ये मैंने लिखा है स्क्रीन पे क्वार्ट्ज। ओके, अगला solution has a small amount of solute. मान लीजिए कि आपने पानी में बस दो दाने शक्कर डाली, कितने दाने? तो ये जो सोल्यूशन कहलाएगा ये कैसा सोल्यूशन कहलाएगा, गाढ़ा या पतला?
दो हज़ार। पतला।
पतला या गाढ़ा?
गाढ़ा।
गाढ़ा क्यों कहलाएगा भाई? अब मैंने दस चम्मच शक्कर डाल दी, अब क्या कहलाएगा?
अब गाढ़ा।
अब गाढ़ा है, तो पहले क्या था ये?
पतला।
पतला को इंग्लिश में क्या बोलेंगे केमिस्ट्री की भाषा में?
थिन।
डाइल्यूट। क्या बोलते हैं?
डाइल्यूट।
हाँ, केमिस्ट्री में जो दूध पतला आता है तो उसको क्या बोलोगे? डाइल्यूट। क्या बोलोगे?
डाइल्यूट।
हाँ, थिन नहीं बोलते हैं। कोई दूध न, इंसान थोड़ा ना कि पतला मोटा होगा, बोलो हाँ या ना, वो तो देख करके अपन बता सकते हैं, यस और नो, क्लियर कि not clear.
हाँ। हम्म। Yes.
जैसे मम्मा किसी किसी दिन आपको दूध देती है तो दूध अच्छा पीने में नहीं लगता ना, बिल्कुल डाइल्यूट होता है। उस दिन दूध क्या होता है?
डाइल्यूट।
डाइल्यूट। और जिस दिन बहुत सारी क्रीम होती है तो मतलब पीने में मजा आता है ना, उसको बोलते हैं कॉन्सेंट्रेट।
हाँ।
क्या बोलते हैं उसको?
कॉन्सेंट
कॉन्सेंट्रेट। तो जो सोल्यूशन में बहुत, अगर बहुत कम अमाउंट में सॉल्यूट, सॉल्यूट मतलब जिस चीज़ को आपने घोला है, सॉल्यूट मतलब जिस चीज़ को आपने, तो उसको अगर बहुत कम अमाउंट में सॉल्यूट होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं?
घोल। घोल।
डाइल्यूट। क्या बोलते हैं?
डाइल्यूट।
डाइल्यूट। तो ये कौन सा सोल्यूशन होगा? डाइल्यूट। समझ में आया? और अगर ज़्यादा अमाउंट में घोल दोगे तो गाढ़ा हो जाएगा, तो कौन सा सोल्यूशन बनेगा? कॉन्सेंट्रेट। चलिए डाउन पे आइए। ओके, डाउन पे आते हैं। हाँ, is a metallic mineral. कौन सा मेटेलिक मिनरल है भाई? भाई कॉपर ले लो, क्या ले लो?
कॉपर।
कॉपर ले लो, एल्यूमिनियम ले लो, आयरन ले लो, ये सब मेटेलिक मिनरल हैं।
आयरन। हाँ तो सारे होते हैं इसमें only copper क्यों लिखा है?
हाँ चलो, is the, कुछ भी ले लो ना यार, मैं बोलता रहा हूँ कुछ भी ले लो, मैंने लिख दिया कॉपर गलती से, आप आयरन ले लो। चलो, is a made from silica and quartz. Silica और क्वार्ट्ज से क्या बनता है? अरे ग्लास, कांच। कांच किससे बनता है?
Silica.
Silica and quartz. Is made from sand and pebbles which cemented together in sea. ठीक है ना? <clears throat> तो कह रहा है is made from sand. Sand मतलब कि रेत एंड पेबल्स मतलब पत्थर। पत्थर को जो रेत और रेत और पत्थर को सीमेंटेड करके इकट्ठा करके जो समुद्र में पाया जाता है, समुद्र के अंदर जो बड़े-बड़े पत्थर होते हैं उनको क्या बोलते हैं बोलो?
क्या बोलते हैं?
क्या बताया था सुबह? कॉन्ग्लोमेरेट। याद आया? कल बड़े-बड़े पत्थर देखे थे ना, उनको हम क्या बोलते हैं?
हाँ।
कॉन्ग्लोमेरेट।
कॉन्ग्लोमेरेट।
यस, तो इसका आंसर होता है कॉन्ग्लोमेरेट।
कॉन्ग्लोमेरेट। ओके, ये नई चीज़ है एकदम आपके लिए, इसका आप गूगल करके देख लीजिएगा डायग्राम, तब आपको समझ में आएगा। Atoms are different kind from a, जैसे मान लो आपके पास एक सोडियम है और एक क्लोरीन का एटम है, एक सोडियम का एटम और एक क्लोरीन का, दोनों मिलकर के क्या बनाएंगे?
क्लोरीन
दोनों मिलकर के क्या बनाएंगे? जब दो एटम मिलते हैं तो क्या बनाते हैं? कंपाउंड। क्या बनाते हैं?
कंपाउंड।
कंपाउंड। तो दो एटम मिलकर क्या बनाएंगे?
कंपाउंड।
कंपाउंड। क्लियर हुआ? तो दो एटम मिलके, ये देखो, ये है, ये H2O है, ये क्या है?
एच
H2O। ये हाइड्रोजन है, ये भी क्या है? हाइड्रोजन, और बीच में क्या है?
हाइड्रोजन
ऑक्सीजन।
ऑक्सीजन।
यस और नो?
हाँ।
तो बताओ कितने टाइप के एटम यूज हुए हैं?
एटम।
हाँ, कितने एटम यूज हुए हैं यहाँ पे टोटल?
टू।
टोटल थ्री हैं। टोटल क्या है? थ्री। दो हाइड्रोजन के हैं और एक ऑक्सीजन के हैं।
दो को बन के एक बना।
हाँ, तो यहाँ पर दो एटम, दो अलग अलग टाइप के एटम हैं, है कि नहीं है?
हाँ।
तो इसलिए ये क्या कहलाएगा? H2O क्या कहलाएगा? एटम कहलाएगा कि कंपाउंड कहलाएगा?
H two O.
H2O क्या है? कंपाउंड है कि एटम है?
एटम।
गलत यार, एटम क्यों होगा? एटम मिल करके बनाए ना, एटम कंबाइन हो गए ना, इकट्ठे हो गए कि नहीं हो गए?
हाँ।
तो जब एटम कंबाइन हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं, तो क्या बनता है?
कंपाउंड।
कंपाउंड। क्या बनता है?
कंपाउंड।
समझ में आया?
हाँ।
एटम तो अकेला होता है, जब बेटा एटम इकट्ठे हो जाते हैं तो क्या हो जाता है? कंपाउंड।
पाउंड।
जैसे फॉर एग्जांपल ये सोडियम एटम है और ये क्लोरीन एटम है, दोनों इकट्ठे हो गए तो क्या बन गया? सोडियम क्लोराइड। सोडियम, ये भी क्या है?
क्लोराइड।
एक कंपाउंड है।
कंपाउंड।
क्लियर हुआ? सोडियम क्लोराइड मतलब खाने का नमक, खाने का नमक, जो हम लोग नमक खाते हैं उसका फॉर्मूला होता है NaCl।
नमक।
क्या फॉर्मूला होता है?
एन
NaCl। हाँ, ये है वो पत्थर जिसकी आप बात कर रहे थे, इसका नाम क्या बताया था अपन ने? कॉन्ग्लोमेरेट।
कॉन्ग्लोमेरेट।
समझ गए ना? ये पत्थर है कॉन्ग्लोमेरेट, ये पत्थर हुआ करता है, ठीक ना।
और ये क्या है?
हाँ भाई, ये कॉपर है। क्या है ये?
कॉपर।
ये कॉपर है। क्या है ये? कॉपर है। हाँ, इसलिए कॉपर दिख रहा है ये, ठीक है ना।
पॉजिटिव
ये कौन सा चेंज है? फिजिकल चेंज। कौन सा चेंज है?
Physical.
Physical change. Paper को फाड़ दोगे कोई नया कंपाउंड तो बनेगा नहीं ना, इसलिए कौन सा चेंज है ये?
नहीं। फिजिकल।
Physical change. चलिए आ चुके हैं हम लोग शीट नंबर बारह पे। शीट नंबर बारह पे देखो भाई, शीट नंबर बारह पे एक कोयले की रॉक दिख रही है मुझे, आ, ये नीचे पत्थर दिख रहा है, ये जड़ें दिख रही हैं, कुछ कुछ दिख रहा है मेरे को यहाँ पे।
बारह।
ओके, ये एक मुझे खतरनाक सा स्टोन दिख रहा है, ये बड़ा पॉलिश्ड सा स्टोन है, बड़ा प्यारा सा। ओके चलो, तो ये रॉक के बारे में है कि रॉक कितने टाइप की होती हैं, है ना, रॉक कितने टाइप की होती हैं, तो ये रॉक के बारे में है, तो इसको हम लोग बाद में करेंगे रॉक, क्योंकि बहुत डिफिकल्ट सब्जेक्ट है। अच्छा, ये किसके बारे में है? ये मैटर के बारे में है।
मैटर।
ओके, ये किसके बारे में है?
मैटर।
मैटर के बारे में है। तो ये थोड़ा सा सरल है, अब इसको कर लेते हैं। चलिए देखिए, ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर जो शक्कर है या नमक है, ये नमक किस में घोला जा रहा है? पानी में।
वाटर।
किस में घोला जा रहा है?
पानी।
पानी में। तो नमक पानी में घुल जाएगा कि नहीं घुलेगा?
हाँ।
हाँ, तो घुल जाते हैं ऐसे लिक्विड जो आपस में, ये घुल गया, घुल गया मतलब बोलेंगे डिजॉल्व हो गया। क्या हो गया?
डिजॉल्व।
चलो ये तो बात ठीक है। अब मान लो आपके पास पानी रखा हुआ है, क्या रखा हुआ है?
पानी।
और पानी में आपने दो चम्मच दूध डाल दिया, पानी में दो चम्मच, तो पानी में दूध घुल जाएगा कि ऊपर ऊपर आके तैरेगा?
दूध डाल। ऊपर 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 आके तैरेगा।
क्या बोल रहा है, मतलब पानी में आज तक दूध नहीं घोला तुमने?
घुल जाएगा।
हाँ, अगर पानी में दूध ऊपर ऊपर तैरता होता तो ये ग्वाले लोग कितना दूध में पानी मिलाते कि नहीं मिलाते?
हाँ घुल जाएगा। हाँ।
हाँ, तो फिर वो पानी क्यों मिलाते, सब लोग अलग नहीं कर लेते? बोलो हाँ या ना।
घुल जाता।
हाँ, तो दूध में पानी मिलता कि नहीं मिलता है?
हाँ।
मिल जाता है। और वो अलग अलग दिखाई देता कि नहीं दिखाई देता?
नहीं दिखाई
नहीं दिखाई देता। तो ऐसे लिक्विड जो आपस में घुल जाते हैं उनको हम बोलते हैं मिसिबल लिक्विड। क्या बोलते हैं? और जो नहीं घुलते उनको उसको बोलते हैं इनमिसिबल।
मिसिबल लिक्विड।
क्या बोलते हैं हम?
इनमिसिबल।
समझ में आ गया? तो जो घुल जाते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? मिसिबल। और क्या बोलते हैं? इमिसिबल। जो नहीं घुलते उसको हम क्या बोलते हैं?
इनमिसिबल।
इमिसिबल। भाई ये क्या है? ये एक एटम है। ये क्या है?
एटम।
और ये भी क्या है?
एटम।
एटम। सेम टाइप है कि अलग अलग है?
सेम है।
सेम टाइप है। तो दो या दो से ज़्यादा एटम जब जुड़ जाते हैं तो एटम मिलकर के बनाते हैं मॉलिक्यूल। क्या बनाते हैं?
मॉलिक्यूल या कंपाउंड
मॉलिक्यूल। क्या बनाते हैं? कंपाउंड। अलग अलग एटम, अलग अलग एटम।
अलग अलग।
ये सेम टाइप है ना, तो ये क्या बनाएंगे?
हाँ।
मॉलिक्यूल। क्या बनाएंगे?
मॉलिक्यूल।
आगे बात समझ में? ये क्या दिख रही है आपको? आग। क्या दिख रही है आपको?
आग।
आग। चलो भाई, तो क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है कि कहाँ है भाई?
एक और था ऊपर एक एक और डायग्राम।
हाँ वो पता नहीं मुझे क्या है, शायद एटम एटम के अंदर का व्यू है। चलो खैर देखेंगे। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। वर्कशीट नंबर कौन सी चल रही है? मेरे ख्याल से दस होगी, ये ग्यारह है। ओके चलो, following liquids mix with each other.
हाँ।
ऐसे कौन से लिक्विड है जो आपस में एक दूसरे को मिल जाते हैं, उनको क्या बोलते हैं? मिसिबल।
मिसिबल। हाँ मिसिबल।
क्या बोलते हैं? मिसिबल। अगला, solution in which no more solute can be dissolved is called what type of solution. मजेदार क्वेश्चन है देखो, जिसमें आप और ज़्यादा ना घोल पाओ। आपके पास एक पानी का जार है, आपने उसमें एक चम्मच नमक डाला, बोलो घुल गया कि नहीं घुला?
घुल गया।
दो चम्मच डाला, घुल गया कि नहीं घुला?
घुल गया।
दस चम्मच डाले, बोलो घुल गया कि नहीं घुला?
लास्ट घुल गया।
घुल गया, समझ गया, दस भी घुल गया। बट आपने ग्यारह चम्मच डाला, वो घुलना बंद हो गया, अब घुल गया।
अब नहीं घुला।
तो ऐसे सोल्यूशन को जिसमें अब नहीं घुलेगा कुछ भी, जितना घुलना था घुल गया, ऐसे सोल्यूशन को बोलते हैं सैचुरेटेड सोल्यूशन।
सैचुरेटेड।
क्या बोलते हैं?
सैचुरेटेड सॉरी
समझ में आ गया? तो ऐसे सोल्यूशन को हम क्या बोलते हैं? सैचुरेटेड सोल्यूशन।
सैचुरेटेड सॉल्यूशन
इसको लिख देंगे सैचुरेटेड। अगला क्वेश्चन है, <clears throat> ability to solute dissolve in solvent is called. किसी सॉल्वेंट में, सॉल्वेंट यानी कि लिक्विड जिसमें घुलता है, सॉल्यूट मतलब जिस चीज को घोलना है, सॉल्यूट मतलब जिस चीज को घोलना है।
हाँ। घुलना।
तो किसी चीज को अपने अंदर घोलने की एबिलिटी को क्या बोलते हैं? किसी चीज को अपने अंदर घोलने की एबिलिटी, सॉल्युबिलिटी क्या बोलते हैं?
सॉल्यूशन।
ये जो बनता है बेटा उसको सोल्यूशन बोलते हैं।
सॉल्युबिलिटी।
क्या बोलते हैं?
सॉल्यूशन।
जैसे देखो पानी है, पानी को बोलेंगे सॉल्वेंट।
पानी।
क्या बोलेंगे?
सॉल्वेंट।
शक्कर है, शक्कर को बोलेंगे सॉल सॉल्यूट।
करे।
क्या बोलेंगे?
सॉल्यूट।
और पानी और शक्कर को घोलने के बाद क्या बनेगा? शरबत।
हाँ।
शरबत कहलाएगा सॉल्यूशन। क्या कहलाएगा?
सॉल्यूशन जो बाद में बना।
समझ में आया? जो बाद में बनेगा। और घोलने की एबिलिटी, पानी की क्षमता जिसके कारण वो घुला है, उसको बोलते हैं सॉल्युबिलिटी। क्या बोलते हैं?
सॉल्युबिलिटी।
समझ में आया?
हाँ।
तो इसको सॉल्युबिलिटी बोलते हैं। अगला देखते हैं ability. A solution which is a large amount of solute dissolve is called in it. एक सॉल्यूशन जिसके अंदर बहुत सारा सॉल्यूट घुला हुआ, अभी मैंने बताया था, उसको क्या बोलते हैं? डाइल्यूट या कंसंट्रेट?
जिसके अंदर
बहुत सारा घुला होगा।
डाइल्यूट।
अरे यार अभी मैंने बताया था, डाइल्यूट में कम घुला होगा कि ज्यादा घुला होगा?
अच्छा कम, हाँ कंसंट्रेट, कॉन्सेंट्रेट,
डाइल्यूट में कम होता है। और कंसंट्रेट क्या बोलते हैं? कंसंट्रेट यानी गाढ़ा, कंसंट्रेट यानी गाढ़ा, समझ गए ना।
हाँ।
बर्निंग ऑफ वुड, वुड का जलना कौन सा change?
Chemical change, काला हो जाता है।
Very good, chemical change है, क्योंकि बिल्कुल काला तो हो जाता है, गैस निकलती है साथ में, है ना।
हाँ।
लकड़ी लेते हैं बदले में क्या निकलती? गैस, कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, है ना।
गैस।
तो इसलिए कौन सा चेंज है? केमिकल चेंज है। चलो अगला करते हैं। <clears throat> Which is the fourth state of matter? State of matter आपने सुनी है? स्टेट ऑफ मैटर, कोई भी दुनिया का मैटर होता है वो तीन फॉर्म में पाया जाता है। कौन सा? सॉलिड। हमारी दुनिया बताता हूं ना, हमारी दुनिया में तीन ही चीज हैं, या तो सॉलिड है,
तो उसमें फोर्थ कैसे आ गया? Solid, liquid, gas, gas.
very good, solid liquid and gas. भैया तीसरी जो फॉर्म है उसको बोलते हैं प्लाज्मा। क्या बोलते हैं?
तीसरी, चौथी
प्लाज्मा। चौथी, चौथी फॉर्म जो होती है प्लाज्मा, समझ गए ना। और पांचवी जो फॉर्म है वो है B I C, B E C.
चौथी क्या
क्या फॉर्म है? B E C.
Matter में कितनी होती है?
मैटर की पांच फॉर्म है टोटल अभी के टाइम में आपके सब्जेक्ट के हिसाब से, ठीक है ना।
मेरे सब्जेक्ट के हिसाब से तो थ्री है,
अब थ्री को बढ़ा करके पांच जान लो,
बी टी सी और बी ई सी
बी ई सी, हाँ,
और प्लाज्मा।
और प्लाज्मा।
प्लाज्मा मैटर भी होता है शायद।
प्लाज्मा मैटर नहीं होता है, प्लाज्मा एक स्टेट होती है, मैटर की स्टेट होती है। क्या होती है मैटर की?
मैं ना मैं बोला हूँ प्लाज्मा शायद मैटर होता है, मेटल,
स्टेट। मेटल नहीं है, मेटल तो सारे के सारे सॉलिड होते हैं। क्या होते हैं?
सॉलिड,
सॉलिड। चलो आगे देखो, तो कौन सी फोर्थ स्टेट है? प्लाज्मा है। कौन सी स्टेट है?
Plasma,
plasma. Plasma state के बारे में हम डिटेल में बाद में कभी पढ़ेंगे, अभी समय नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री डिस्कस करते हैं। प्लाज्मा की बात हो चुकी है। <clears throat> थी यहाँ। <clears throat> Is a mixture in which solute is uniformly distributed in solvent. अगर सॉल्यूट को सॉल्वेंट में घोल दोगे तो क्या बनेगा? बहुत सिंपल। सॉल्यूट यानी कि शक्कर, सॉल्वेंट यानी पानी, शक्कर को पानी में घोल दिया तो जो बनेगा वो करने क्या बनेगा?
सॉल्यूशन,
वेरी गुड। तो उसे हम क्या बोलेंगे? Solution. So that is called solution, that is called solution.
solution, हाँ,
समझ गए ना? सॉल्यूशन कैसा होता है? हर जगह यूनिफॉर्म होता है, एक जैसा होता है कि अलग अलग?
अलग अलग
अलग अलग कैसे होगा? आप अगर पानी में शक्कर घोलोगे तो क्या ऐसा होता है कि यहाँ वाला शरबत ज़्यादा मीठा और यहाँ वाला शरबत कम मीठा?
नहीं, बराबर, हाँ,
हर जगह बराबर मीठा होता है कि नहीं होता? हाँ या ना? तो इसलिए उसको बोलते हैं यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म मतलब एक जैसा, यूनिफॉर्म मतलब एक जैसा।
एक जैसा।
क्लियर हो गया? अगला है फोर्थ वाला जो पार्ट है वो है involve a change only in the state of matter. ऐसा कौन सा चेंज है जिसमें स्टेट ऑफ मैटर बदलती है, फिजिकल या केमिकल?
ऐसा कौन सा चेंज है जिसमें
स्टेट ऑफ मैटर बदलती है, फिजिकल या केमिकल? ऐसा कौन सा चेंज है स्टेट ऑफ मैटर बदल जाएगी?
केमिकल
केमिकल कैसे होगा? फिजिकल चेंज में स्टेट ऑफ मैटर बदलती है। पानी है, पानी को आप बर्फ जमा देंगे तो रहेगा तो एच टू ओ ही ना, एच टू ही रहेगा।
एच टू ही रहेगा।
तो कौन सा चेंज है? फिजिकल चेंज। कौन सा चेंज है?
Physical
physical change. बर्फ का जमना कौन सा चेंज है?
Physical
physical change. तो आंसर है फिजिकल चेंज। अगला है क्वेश्चन नंबर सिक्स। हाँ, that increases, following increases the solubility of solute in the solvent. इसको मैं बाद में समझाऊंगा आपको। इसका आंसर है टेम्परेचर। क्या है?
टेम्परेचर
अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे, अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो सॉल्युबिलिटी मतलब घोलने की शक्ति बढ़ती जाएगी।
बढ़ाओ।
घोलने की शक्ति पता है
अरे अरे पता है मुझे। बॉइलिंग कर दोगे तो बढ़ती जाएगी, पता है मुझे।
बढ़ती जाएगी, बिल्कुल सही बात है, बढ़ती जाएगी। Atoms of same kind form and, atom same kind के एटम, सेम टाइप के एटम मिलकर के क्या बनाते हैं?
वो कंपाउंडिंग मॉलिक्यूल Molecule
बिल्कुल सही, क्या बनाते हैं? Molecule. Atom of same kind form in molecule भी चलेगा यहाँ पे, और मॉलिक्यूल के अलावा एलिमेंट भी चलेगा। क्या चलेगा?
एल
एलिमेंट। जैसे मान लो आप जमीन खोद रहे हो और जमीन में आपको सोने का सिक्का मिला, क्या मिला? तो यहाँ भी गोल्ड का एटम होगा।
सोने का सिक्का।
गोल्ड का सिंबल होता है बेटा ए यू। क्या होता है?
सिंबल।
हाँ, सिंबल गोल्ड को लिखते हैं ए यू से। कैसे लिखते हैं?
और उसमें अगर गोल्ड के कॉइन में लिखा भी होता है।
नहीं, लिखा नहीं होता वो तो आप मतलब आप जानते हो ना गोल्ड का सिंबल ए यू होता है।
हाँ।
जैसे हाइड्रोजन का सिंबल आपने क्या बना रखा है? एच।
एच ओ
ऑक्सीजन का क्या बना रखा है? ओ। ऐसे गोल्ड का सिंबल क्या होता है? ए यू।
ए
तो यहाँ भी गोल्ड का एटम, ये भी गोल्ड का एटम, ये भी गोल्ड का एटम, तो सारे एटम मिलकर के क्या बनाते हैं? एलिमेंट। क्या बनाते हैं ये?
एलिमेंट।
तो ये एलिमेंट भी है। आगे बात समझ में ना?
हाँ।
तो ये आज आपके कितने क्रॉसवर्ड पजल हुए यहाँ तक आपके 11 तक हो गए हैं। कल हम इसके पीछे के 10 क्रॉसवर्ड पजल आपको कराएंगे। आपको कैसा लगा बच्चों ज़रूर कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए। और आज आपका महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।